तो ये पोइम है टेंथ क्लास की थर्ड पोइम है एमसीबी की बुक में से ballad of sir Pratap Singh. Ballad होता है कि जब हम किसी कहानी को पोइम की फॉर्म में लिखते हैं दैट इज़ कॉल्ड बैलड। तो ये प्रताप सिंह का बैलड है, ये सर हेनरी न्यूबोल्ट ने लिखी हुई है। अब देखो यहाँ पे नाम भी दिया हुआ लास्ट में, सर हेनरी न्यूबोल्ट। तो इसमें क्या है इस स्टोरी में, इस पोइम में, कि एक आदमी है जिसका नाम है सर प्रताप सिंह, ये वाला, वो जोधपुर का राजा है। Jodhpur, J O D H P O R E, Jodhpur, J O D H P O R E, Jodhpur का राजा है, ठीक है। तो ये जोधपुर, तो वो जोधपुर में रहता था। एक बार उसके वहाँ पे राज्य में एक आदमी आ गया, इंग्लिशमैन आ गया, ये देखो, और प्रताप सिंह की उसके साथ दोस्ती हो गई। दोनों मिलकर सुबह शाम जैसे घोड़े पे बैठकर जाते थे, करेज की, साहस की, बहादुरी की, वैलर की बातें करते थे। एक बार क्या हुआ अचानक ही कि वो जो इंग्लिशमैन था उसकी अचानक ही डेथ हो गई। जब डेथ हुई तो जोधपुर के कुछ लोग मिलकर प्रताप सिंह के पास आए, उनको कहने लगे सर एक स्वीपर चाहिए। प्रताप सिंह ने बोला स्वीपर क्यों चाहिए भाई? वो आदमी बोलने लगे, कहते सर वो जो इंग्लिशमैन है जो हमारे यहाँ पे जोधपुर में रहता था उसकी डेथ हो गई है। उसको सुनकर प्रताप सिंह एक बार हैरान हो गया, डेथ हो गई इतनी जल्दी, वो कैसे? तो वो आदमी कहने लगे कि अब इंग्लिशमैन का जो बायर है, तबूत है, अर्थी है, उसको उठाने के लिए चार आदमी चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ पे जोधपुर में तीन अंग्रेज हैं, एक चौथा और भी चाहिए, और हमारे जोधपुर में बाकी सभी हिंदूज हैं, हिंदूज तो हाथ नहीं लगाएँगे क्योंकि कास्ट उनकी अलग है इंग्लिश वालों की, वो क्रिश्चियंस हैं, तो इसलिए एक स्वीपर चाहिए, क्योंकि स्वीपर की कोई कास्ट नहीं होती, उसकी कास्ट जाने का कोई खतरा नहीं। अगर हिंदू ने हाथ लगा दिया उसके बायर को तो उसकी कास्ट खत्म हो जाएगी हिंदू की। प्रताप सिंह किसी कास्ट में बिलीव नहीं करता था, वो खुद कहता है नहीं मैं हाथ उसको कंधा दूँगा, ताबूत को, बायर को। सभी जो विद्वान थे वो कहने लगे प्रताप सिंह ऐसे ना करो, अगर तुम उसको हाथ लगाओगे तो तुम्हारी कास्ट खत्म हो जाएगी, तुम हिंदू जाति से निकाल दिए जाओगे। तो वो कहता है मुझे कोई डर नहीं है, मेरे लिए सोल्जर की कास्ट ही सबसे बड़ी है, सोल्जर का कोई देश नहीं होता, कोई धर्म नहीं होता।
तो ये सारी स्टोरी है प्रताप सिंह की वैलर बहादुरी के बारे में, और कैसे बताया है, ये भी कैसे बताया है कि हमारे यहाँ पे कैसे पहले कास्ट सिस्टम चलता होता था और गलत सिस्टम होता था। तो this ballad, this poem brings out the folly of the caste system also. ठीक है, तो प्रताप सिंह का मानना था कि परमात्मा की आँख में तो सभी इक्वल हैं, all men are equal in the eyes of God, no one in, no one is a high और low by caste, humanity is the only true caste. तो ये उसके बारे में पोइम है। The present poem exposes and attacks the tyranny of caste system in India. तो ये पोइम जो है ये कास्ट सिस्टम के अत्याचार के बारे में बताती है। Tyranny asserts that a man's caste is determined not by birth, और ये भी बताती है कि आदमी का जो कास्ट है वो जन्म से नहीं होती, बट बाय his actions, बल्कि उसके कामों से होती है। मैन ऑफ नोबल हार्ट, जो जिनका दिल अच्छा होता है, ऐसे आदमी जो हैं इरिस्पेक्टिव ऑफ देयर बर्थ, वो जहाँ मर्जी जन्म लिया हो, छोटी जात में या बड़ी जात में, बिलोंग टू वन कास्ट, वो एक ही कास्ट को बिलोंग करते हैं। A true soldier is related to all soldiers of the world. एक जो सच्चा सिपाही है उसका सब जितने भी दुनिया के सिपाही उनके साथ संबंध होता है, उसको हम मतलब कोई एक देश के साथ नहीं मिला सकते। He shares a common bond of valour, उसकी बहादुरी बाकियों के साथ मिलती जुलती होती है। करेज, वेलर का मतलब बहादुरी, करेज साहस उसका, brotherhood with all the soldiers, और उसका सभी दूसरे सोल्जर्स के साथ भाईचारा होता है, ब्रदरहुड। तो पोइम देखो, in the first year of him, तो प्रताप सिंह को अभी राजा बने एक साल ही हुआ था जोधपुर का, पहले साल में ही that first was emperor a king, जब वो एम्परर बना था, किंग बना था, a rider came to red rose red house, तो एक घुड़सवार उसके घर में आया प्रताप सिंह के। प्रताप सिंह के घर का नाम था रोज रेड हाउस, ठीक है, the house of Pratap Singh, जो कि प्रताप सिंह का घर था। Young he was and an Englishman, वो जो आदमी आया वो जवान था, इंग्लिशमैन था। And a soldier hilt and heel, और बहुत तगड़ा वो सोल्जर था। And he struck fire in Pratap's heart, उसको देखकर प्रताप के दिल में कंपन सी महसूस हुई। As the steel strikes on steel, ऐसे लगा जैसे एक स्टील दूसरे स्टील से, एक लोहा दूसरे लोहे से टकराया है, दोनों को एक दूसरे को मिलकर ऐसे लगा। Beneath the morning stars they rode, जब सुबह का वक्त होता था, बीनीथ द मॉर्निंग स्टार, अभी तारे निकले ही होते थे थोड़े थोड़े, तो वो दोनों घोड़े पे बैठकर जाते थे। बीनीथ द इवनिंग सन, इस तरह शाम को जब सूरज छिपने ही लगता था तब भी वो जाते थे, मतलब सुबह शाम घोड़े पे बैठकर सैर करने जाते थे। And the blood sank to them as they rode, चलते चलते वो दिल से बहुत अच्छे अच्छे गाने गाते थे। That all good wars are one, और हमेशा कहते थे कि जितनी भी वॉर्स हैं वो एक जैसी ही होती हैं, ठीक है।